Cordova mobile application development tutorial के सीरीज में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। आज मैं आप लोगों को बताऊंगा InAppBrowser plugins के बारे में। तो चलिए देखते हैं कि उसको आप कैसे इंस्टॉल करेंगे। तो आप कीबोर्ड से दबाइए विंडोज प्लस आर और सी एम डी लिखकर ओके दबा दीजिए। इसमें आप सबसे पहले डेस्कटॉप को एक्सेस कर लीजिए। आप या आप जिस लोकेशन पे आप फोल्डर बनाना चाहते हैं उस लोकेशन को एक्सेस कर लीजिए। उसके बाद आप कमांड चलाइए कोडोवा, इसके बाद क्रिएट, उसके बाद फोल्डर के नाम। तो फोल्डर के नाम में ब्राउज़र रखता हूँ और इंटर प्रेस कर दूँगा। तो जैसे इंटर प्रेस करूँगा तो यहाँ पे देखिए लिखा हुआ आ गया creating a new Cordova project. इसके बाद मैं एक सीडी के माध्यम से फोल्डर को एक्सेस कर लूँगा। इसके बाद इसमें मैं प्लेटफॉर्म ऐड करूँगा। तो प्लेटफॉर्म ऐड करने के लिए आप कमांड चलाइए कोडोवा प्लेटफॉर्म ऐड, उसके बाद ऑपरेटिंग सिस्टम का नाम। तो मैं एंड्रॉयड पास करता हूँ और इंटर दबा दूँगा। तो जैसे आप इंटर दबाएंगे तो थोड़ा सा ये समय लेगा। उसके बाद ऑटोमेटिक ब्राउज़र फोल्डर में आपका एंड्रॉयड प्लेटफॉर्म ऐड हो जाएगा। तो देख लीजिए यहाँ पे आपका प्लेटफॉर्म ऐड हो गया। इसके बाद आप प्लगइन्स को ऐड कीजिए। तो प्लगइन्स को ऐड करने के लिए कमांड चलाइए कोडोवा प्लगइन ऐड, उसके बाद लिखिए Cordova hyphen plugin hyphen in app browser, आप स्पेलिंग देख लीजिए और उसके बाद इंटर दबा दीजिए। तो ये फोल्डर में इंस्टॉल हो गया। अब चलते हैं फोल्डर में, देखते हैं कि क्या ये इंस्टॉल हुआ है या नहीं। तो देखिए यहाँ पे ये फोल्डर है ब्राउज़र। इससे पहले मैं इतना सारा प्लगइन्स को बता चुका हूँ इसी चैनल पे। तो मैं ब्राउज़र पे डबल क्लिक करूँगा और प्लगइन्स पे जाऊँगा। तो देखिए InAppBrowser plugins इसमें इंस्टॉल हो गया। अब मैं सिंपली डब्ल्यू डब्ल्यू में जाऊँगा, जे एस में जाऊँगा इसके अंदर, और इसको मैं ओपन विथ करके सबलाइम टेक्स्ट एडिटर में इसको ओपन कर लूँगा। और डिवाइस रेडी जहाँ होगा इसी में ही मैं कोडिंग करूँगा। इससे पहले मैं इस जो इंडेक्स है इसको ओपन करूँगा और इसको भी मैं सबलाइम टेक्स्ट एडिटर में मैं इसको ओपन कर देता हूँ और सिंपली सबसे नीचे आ जाऊँगा। और यहाँ पे देखिए ये आपका जो सिक्योरिटी पॉलिसी है इसको मैं कमेंट पास कर दूँगा इस प्रकार से, और जहाँ तक ये होगा वहाँ तक इसको मैं कमेंट में रख दूँगा। ये इसीलिए करते हैं क्योंकि कोडोवा से ये प्रोटेक्टेड हो, होता है कि आप अलग से कोई इसमें कोडिंग ना कर पाए। तो ये उसको मैं कमेंट कर दिया हूँ। अब मैं ये जो अपाची है इसको मैं ए टैग के माध्यम से लॉक करूँगा। आपको एग्जांपल दिखाता हूँ कि आप InAppBrowser से क्या कर सकते हैं। आप जावा स्क्रिप्ट में इस तरह से कोडिंग करते थे, एच रेफ में इस तरह से पास करते थे और इसका कुछ भी लोकेशन पास कर सकते थे। जैसे कि मैं H T T P S pass करूँगा स्लैश और डब्लू डब्लू के बाद मैं गूगल डॉट कॉम इसमें पास कर दूँगा। तो इसका मतलब क्या है, जब आ, आप इस पर क्लिक करेंगे तो ये, ये आपके कंप्यूटर जो होगा, सॉरी जो आपका मोबाइल होगा, मोबाइल में जो ब्राउज़र होगा उसमें ओपन होगा। बट मैं चाहता हूँ कि इसी एप्लीकेशन में ही ये ओपन हो, तो उसके लिए आप टारगेट लगाते थे इस तरह से टारगेट, और टारगेट में आप ब्लैंक पास करते थे इस तरह से। तो ये, ये क्या होगा, ये इसी एप्लीकेशन में ही ये आपका एप्लीकेशन खुलेगा। तो क्या ये होगा, चलिए आप मैं आपको बताता हूँ। मैं इसको सेव करूँगा और सिंपली यहाँ पे आऊँगा और यहाँ पे मैं कमांड चलाऊँगा कोर्डोवा रन, उसके बाद एंड्रॉयड। तो देखिए यहाँ पे ये सक्सेस हो गया और एमुलेटर में ये ऑन हो गया यहाँ। और यहाँ पे देखिए जो एच वन है ए टैग के बंद है, तो ये एक लिंक के तरह लग रहा है। मैं इस पर क्लिक करूँगा तो जैसे मैं इस पर क्लिक करूँगा तो ये देखिए ये उसमें ओपन नहीं हुआ, ये आपके मोबाइल में जो ब्राउज़र है ये उसमें ओपन हो गया। तो मैं चाहता हूँ कि मैं जो एप्लीकेशन चला रहा हूँ उसी में ही ओपन हो, तो उसके लिए आपको कस्टम कोडिंग करना होगा। तो ये ओपन नहीं हुआ तो मैं एक काम करूँगा, ये जो एच वन है एच वन को यहाँ से रिमूव कर दूँगा, यहाँ से भी एच वन को मैं रिमूव कर दूँगा, या सिंपली एच वन को मैं रखता हूँ। और यहाँ के जो एच रेफ है और टारगेट है इसको मैं रिमूव कर दूँगा, इसको भी रिमूव कर दूँगा और इसमें मैं आईडी ही पास कर दूँगा, सिंपली लिंक इसमें आईडी पास कर दूँगा। इसको सेव करूँगा और जे एस में आऊँगा और जे जे एस में सबसे पहले उसको मैं सेलेक्ट करता हूँ। तो एक वेरिएबल बनाऊँगा एक्स के नाम से और डॉक्यूमेंट डॉट क्यूरी सेलेक्टर के माध्यम से उसको सेलेक्ट करूँगा। उसका क्या आईडी है, शार्प लिंक है। अब मैं क्या करूँगा कि एक्स पे जब क्लिक होगा तो मैं एड इवेंट लिसनर के माध्यम से क्लिक इवेंट पास करूँगा और इसमें एक मैं फंक्शन पास करूँगा। देखिए मैं फंक्शन कैसे लिखता हूँ, इस प्रकार से लिखूँगा, पैरेंथेसिस दूंगा, कर्ली ब्रैकेट दूंगा, उसके बाद मैं इसको अगला जो तीस, तीसरा पैरामीटर है उसको मैं फर्स्ट कर दूंगा। इसमें मैं सिंपली कोर्डोवा लिखूंगा, कोर्डोवा डॉट इन ऐप, उसके बाद ब्राउज़र देखिए इस प्रकार से मैं लिखूंगा और इसमें मैं ओपन मेथड पास करूंगा, इस प्रकार से ओपन मेथड पास कर दूंगा। यहाँ पे आप कोर्डोवा का जो फर्स्ट लेटर है इसको आप कैपिटल कर दीजिएगा। तो देखिए कोर्डोवा InAppBrowser और ओपन में जो पहला पैरामीटर देंगे वो आप लोकेशन देंगे, मीन डोमेन नेम देंगे। तो मैं एच टी टी पी एस उसके बाद गूगल डॉट कॉम यहाँ पे पास करता हूँ। इसके बाद मैं जो अगला पैरामीटर पास करूँगा वो आप टारगेट पास करेंगे। तो मैं यहाँ पे ब्लैंक टारगेट पास करता हूँ और ब्लैंक के बाद मैं इसमें लोकेशन पास करूँगा। मैं आपको बताता हूँ कि लोकेशन पास यस क्यों किया हूँ।
तो ये करने से क्या हो गया, जब आप इस पे क्लिक करेंगे, लिंक पे क्लिक करने का मतलब क्या है, जब आप इस ए टैग पे क्लिक करेंगे तो क्या होना चाहिए, तो कोडोवा के माध्यम से InAppBrowser के माध्यम से ये ओपन हो जाएगा ये लिंक। मैं इसको सेव करता हूँ और फिर से यहाँ पे जाऊँगा और लिखूँगा कोडोवा रन एंड्रॉयड। तो देखिए यहाँ पे ये ओपन हो गया और यहाँ पे ये आपका बन गया। मैं इस पे एच वन पे क्लिक करूँगा एक बार। देखिए जैसे मैं क्लिक किया तो कोई इसमें इफेक्ट आपको देखने को नहीं मिला। तो देख लीजिए यहाँ पे सिर्फ आप आईडी लगाए हैं बट एच रेफ का वैल्यू आप नहीं दिए हैं। तो मैं एच रेफ दूंगा और इसको हैच सिंबल पास कर दूंगा, मीन्स नथिंग लिंक, कोई लिंक नहीं है। और जे जे एस में भी आपको एक देख लिखना होगा, यहाँ पे जो कोडोवा है इसको आप स्मॉल लेटर में लिखेंगे। देख लीजिए यहाँ पे मैं कोडोवा को पास कर लिया हूँ। उसके बाद InAppBrowser, उसके बाद ओपन, ओपन में इस ये लिंक है, मैं इसको सेव करूँगा और फिर से यहाँ पे मैं इसको रन करूँगा। तो देखिए ये यहाँ पे रन होने लगा इस प्रकार से। ये देखिए यहाँ पे लिंक हो गया। मैं इस पर एक बार टैप करूँगा तो जैसे मैं इस पर टैप किया हूँ तो देखिए आपका ये सिस्टम में नहीं गया। ये आपका एक जो Genymotion में आप एमुलेटर में जो आपने InAppBrowser plugin install किया था ये उसमें ये ओपन हुआ। और जैसे आप जैसे इसमें ये ओपन हुआ तो यहाँ पे देखिए आपका बैक एंड नेक्स्ट का बटन आ रहा है और इसके बाद यहाँ पे आपका ये कैंसिल का बटन आ रहा है। और देखिए जैसे मैं कट किया तो फिर ये यहाँ यहीं पे आ गया। फिर मैं एक, एक बार क्लिक करूँगा तो फिर ये यहाँ पे आपका डाटा प्रेजेंट हो गया। तो ये यहाँ पे आपका ये लोकेशन दिखा रहा है। बट कहीं कहीं अगर आप प्ले स्टोर से एप्लीकेशन डाउनलोड करते होंगे तो किसी किसी केस में वहाँ पे आपका ये यू आर एल और बैक नेक्स्ट बटन नहीं दिखाता होगा। तो आप अगर आप चाहते हैं कि नहीं दिखाए तो आपका ये जो वैल्यू है यहाँ पे जो आप लोकेशन वैल्यू पास किए थे इसको आप नो कर दीजिए। नो करते हैं और फिर से मैं इसको रन करूँगा। जैसे मैं रन करूँगा तो यहाँ पे जो आपका यू आर एल दिखा रहा है वो यू आर एल नहीं दिखाएगा। मैं देखिए यहाँ पे आऊँगा और फिर से कमांड चलाऊँगा। तो फ्रेंड्स आप अपने नेट कनेक्शन के अनुसार देखिएगा, आप में हो सकता है कि आप में ये काम कर जाए। तो फ्रेंड्स आप कमेंट करके बताइए कि ये वीडियो आपको कैसा लगा और इसी तरह से वीडियो देखने के लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। Thanks for watching this video.